किंवदंतियां और बड़ी पर्सनालिटीज की टकराहट अक्सर इतिहासकारों और आम लोगों को वह मसाला उपलब्ध करा देती है जिससे किसी व्यक्ति या किसी दौर के वास्तविक योगदान के मूल्यांकन की तरफ ध्यान देने की जरूरत महसूस नहीं की जाती। कुछ बरसों पहले हमने एक टीवी डिबेट में क्रिकेटर Chetan Sharma को यह कहते सुना था, यदि मैं बाजार जाता हूं तो आसपास के लोग फुसफुसाते हैं कि देखो ये वही Chetan Sharma हैं जिसने शारजाह के फाइनल में आखिरी बॉल पर सिक्सर पिटवा दिया और इंडिया हार गया। कोई यह याद नहीं करता कि मैंने वर्ल्ड कप के इतिहास की पहली हैट्रिक ली, इंग्लैंड में टेस्ट मैच में 10 विकेट लिए, सबको सिर्फ मैं, जावेद मियांदाद और शारजाह का फाइनल ही याद रहता है। लेकिन Chetan Sharma अकेली ऐसी शख्सियत नहीं है जिन्हें लोग सिर्फ एक घटना के इर्द गिर्द समेट देते हैं। समाज के हर क्षेत्र में ऐसे ढेरों लोगों के उदाहरण मिलते हैं जिनके व्यक्तित्व और उनके योगदान को किसी एक वाक्य तक सीमित कर देखने की परंपरा सी बन जाती है, जबकि ऐसे लोगों का उनके अपने क्षेत्र में योगदान कल्पना से परे होता है। आज हम एक ऐसी ही शख्सियत की चर्चा करने जा रहे हैं जिन्हें सिर्फ कांग्रेस के तिरुपति अधिवेशन और गांधी सुभाष मतभेद के चश्मे से देखने की कोशिश की जाती रही है। इन शख्सियत का नाम है भोजराजू Pattabhi Sitaramayya. लोग इन्हें Pattabhi Sitaramayya के नाम से जानते हैं और 17 दिसंबर 2020 को इनकी 61वीं पुण्यतिथि थी। अपने जीवन काल में Sitaramayya ने कई क्षेत्रों में काम किया। एक doctor, एक पत्रकार, एक स्वतंत्रता सेनानी, कई पहचान रही इनकी, लेकिन इनकी चर्चा अक्सर तिरुपति अधिवेशन तक ही सिमट कर रह जाती है। लेकिन आज हम तिरुपति अधिवेशन से इतर Sitaramayya से जुड़े चार वाक्यों की चर्चा करेंगे। लेकिन पहले ये जान लीजिए कि तिरुपति अधिवेशन में क्या हुआ था। उन्नीस सौ उनतालीस के तिरुपति अधिवेशन में कांग्रेस अध्यक्ष के चुनाव में Pattabhi Sitaramayya Mahatma Gandhi समर्थित कांग्रेस कैंडिडेट थे, लेकिन Subhash Chandra Bose से बुरी तरह हार गए थे। जब भाषाई आधार पर राज्य बनाने की वकालत की। यह 1912-13 का दौर था। इस दौर में मद्रास राज्य में तमिल और तेलुगु भाषी लोगों की बहुलता थी। तेलुगु लोगों के बीच नए तेलुगु राज्य के लिए राजनीतिक चेतना का संचार होना शुरू हो गया था। इसी दौर में कांग्रेस के स्थानीय तेलुगु भाषी नेता Pattabhi Sitaramayya ने द हिंदू और अन्य अखबारों में तेलुगु भाषी लोगों के लिए एक अलग Andhra Pradesh के गठन की आवश्यकता पर जोर देना शुरू कर दिया। उस दौर में Sitaramayya ने भाषाई आधार पर राज्यों के गठन की वकालत करते हुए कई लेख लिखे। इतना ही नहीं, 1916 के लखनऊ कांग्रेस अधिवेशन में भी बहुत कुछ हुआ था। इस अधिवेशन में कांग्रेस के दोनों गुटों, नरम दल और गरम दल, जिनमें 1906 के सूरत कांग्रेस अधिवेशन में फूट पड़ गई थी, में एकता कायम हुई। इसी अधिवेशन में Mahatma Gandhi को चंपारण में निल्हा अत्याचार दिखाने के लिए आमंत्रित करने एक किसान राजकुमार शुक्ल भी पहुंचे थे। इसके अलावा भी लखनऊ अधिवेशन में बहुत कुछ हुआ।
मद्रास के नेता Pattabhi Sitaramayya ने मद्रास राज्य के आंध्र सर्कल के लिए एक अलग क्षेत्रीय कांग्रेस कमेटी बनाने की मांग की। इसका खुद Mahatma Gandhi और कई अन्य डेलीगेट्स ने विरोध किया, लेकिन Bal Gangadhar Tilak ने Sitaramayya का समर्थन कर दिया। हालांकि अगले कुछ महीनों में विरोध की आवाज मध्यम पड़ गई और 1918 में आंध्र सर्कल के लिए एक क्षेत्रीय कांग्रेस कमेटी बना दी गई। खुद Sitaramayya 1937 से 1940 के दौर में इसके अध्यक्ष रहे। लेकिन क्या Pattabhi Sitaramayya बाद में भी भाषाई आधार पर राज्य बनाने के पक्षधर बने रहे? चलिए आपको आगे बताएंगे। Andhra Bank की स्थापना। आपको देश के ज्यादातर इलाकों, विशेषकर शहरों और जिला मुख्यालयों में Andhra Bank की ब्रांच दिख जाएगी। पहले ये निजी क्षेत्र का बैंक हुआ करता था, लेकिन अप्रैल 1980 में इंदिरा गांधी ने दूसरी बार कुछ बैंकों का नेशनलाइजेशन करते वक्त Andhra Bank का भी राष्ट्रीयकरण कर दिया था। जानते हैं बैंक किसने शुरू किया था? 28 नवंबर 1923 को Pattabhi Sitaramayya ने Andhra Bank की शुरुआत की थी ताकि आम लोगों तक बैंकिंग सेवाओं का लाभ पहुंचाया जा सके। और आज ये बैंक अपने कारोबार का विस्तार करते करते देश के कोने-कोने तक पहुंच गया है। वैसे आपको बताते चलें कि सिर्फ Pattabhi Sitaramayya ही अकेले स्वतंत्रता सेनानी नहीं थे जिन्होंने बैंक स्थापित किया था। उनके अलावा भी स्वतंत्रता आंदोलन के कई नेताओं ने देश और आम आदमी की वित्तीय जरूरतों को समझते हुए बैंकों की शुरुआत की थी। बॉम्बे में फिरोज शाह मेहता ने पारसी समुदाय के प्रतिष्ठित लोगों के साथ मिलकर सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया की शुरुआत की थी, जो आज देश के सबसे बड़े बैंकों में से एक है। अब वापस Pattabhi Sitaramayya के किस्से पर लौटते हैं। उन्होंने Andhra Bank के अलावा क्षेत्रीय स्तर पर कई अन्य फाइनेंशियल और इंश्योरेंस कंपनियों को भी शुरू किया था। 1948 में कांग्रेस अध्यक्ष का चुनाव। उन्नीस सौ उनतालीस के त्रिपुरी अधिवेशन और कांग्रेस अध्यक्ष के चुनाव की चर्चा तो सभी करते हैं, क्योंकि वहां Pattabhi Sitaramayya के बहाने Mahatma Gandhi बनाम Subhash Chandra Bose के बीच कांग्रेस की दशा और दिशा को लेकर पैदा हुए मतभेद को निजी मतभेद बताकर प्रचारित करने के लिए लोगों को पर्याप्त मसाला मिल जाता है। लेकिन आज़ादी मिलने के साल भर बाद जयपुर के कांग्रेस अधिवेशन और उसमें अध्यक्ष के चुनाव की प्रक्रिया को इतिहास लेखन और किंवदंतियों की चर्चा में उन्नीस सौ उनतालीस जैसी चर्चा नहीं मिल पाती, जबकि इस चुनाव में बेहद क्लोज फाइट थी और कड़े मुकाबले में Pattabhi Sitaramayya को जीत मिली थी। अक्टूबर 1948 में जयपुर में कांग्रेस का अधिवेशन हो रहा था। तकरीबन ढाई हजार डेलीगेट्स इसमें भाग लेने जयपुर पहुंचे थे, क्योंकि इस अधिवेशन में अध्यक्ष का चुनाव होना था। अध्यक्ष के लिए किसी एक नाम पर सहमति नहीं बन पा रही थी। अंततः चुनाव की नौबत आई। उन्नीस सौ उनतालीस के त्रिपुरी अधिवेशन के बाद यह पहला मौका था जब चुनाव की नौबत आई थी और दिलचस्प बात यह थी कि दोनों मौकों पर Pattabhi Sitaramayya एक किरदार थे। हाँ, नाम में जरूर कुछ परिवर्तन हुआ था। आजादी के पहले कांग्रेस सुप्रीमो को राष्ट्रपति कहा जाता था, जबकि आजाद भारत में कांग्रेस अध्यक्ष कहा जाने लगा, क्योंकि राष्ट्रपति शब्द को उस वक्त संविधान सभा देश के संवैधानिक प्रमुख के लिए सुरक्षित करने पर सहमत होती दिख रही थी। बहरहाल 1948 में कांग्रेस अध्यक्ष के चुनाव में इस दफा Sitaramayya के मुकाबले सुभाष बाबू नहीं बल्कि उप प्रधानमंत्री वल्लभ भाई पटेल समर्थित कैंडिडेट और संयुक्त प्रांत, आज का उत्तर प्रदेश, के नेता Purshottam Das Tandon थे। Sitaramayya को प्रधानमंत्री Jawaharlal Nehru का समर्थन प्राप्त था। वोटिंग हुई और चुनाव हुआ। Pattabhi Sitaramayya को मिले 1199 वोट, जबकि टंडन को मिले एक हजार पिचासी वोट। महज 114 वोटों के अंतर से Pattabhi Sitaramayya कांग्रेस अध्यक्ष का चुनाव जीतने में सफल रहे। इसके बाद वे दो साल तक इस पद पर रहे। 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को देश आजाद हुआ। नया संविधान बनाने की कवायद शुरू हुई। वैसे तो संविधान बनाने की कवायद 1946 में ही शुरू हो चुकी थी, जो तकरीबन तीन साल तक चली। इस दरमियान 1948 में देश के अलग-अलग हिस्सों में भाषाई आधार पर राज्यों के गठन की मांग उठने लगी। कहीं गुजराती, कहीं मराठी, कहीं तेलुगु, कहीं पंजाबी, हर भाषा के लोग अलग-अलग राज्यों की मांग करने लगे। इन मांगों को देखते हुए थक हार कर तीन सदस्य कमेटी बनाई गई। इसका नाम रखा गया JVP committee. इस कमेटी में प्रधानमंत्री, उप प्रधानमंत्री और कांग्रेस अध्यक्ष को रखा गया। जेवीपी इस समिति में शामिल तीनों नेताओं के नामों क्रमशः Jawaharlal Nehru, वल्लभ भाई पटेल और Pattabhi Sitaramayya का पहला अक्षर है। इस कमेटी ने अपने सिफारिश में साफ-साफ कहा कि भाषाई आधार पर राज्यों के गठन की मांग अनुचित है और इसे स्वीकार नहीं किया जाएगा। राज्यों का गठन प्रशासनिक सुविधा को ध्यान में रखकर किया जाएगा। लेकिन इस कमेटी की सिफारिश से ज्यादा आश्चर्य इस बात पर था कि आजादी के पहले भाषाई आधार पर राज्यों के गठन, state on linguistic base की वकालत करने वाले Pattabhi Sitaramayya आजादी के बाद भाषाई आधार पर राज्यों के गठन के पुरजोर विरोधी के रूप में सामने आए थे। हालांकि बाद में Andhra Pradesh की मांग को लेकर पोट्टू श्रीरामुलु के अनशन, अनशन के दौरान मृत्यु एवं उसके बाद भड़की हिंसा को देखते हुए सरकार को राज्यों के गठन के मसले पर पुनर्विचार के लिए उन्नीस सौ तिरपन में फजल अली आयोग बनाना पड़ा। इस आयोग ने भी भाषाई आधार पर राज्यों की मांग को स्वीकार कर लिया, जिसके बाद Andhra Pradesh समेत कई नई राज्य अस्तित्व में आ गए। उधर Pattabhi Sitaramayya का बतौर कांग्रेस अध्यक्ष कार्यकाल 1950 में समाप्त हो गया, लेकिन इसके बाद भी वे सिस्टम का हिस्सा बने रहे। उन्नीस सौ बावन में उन्हें राज्यसभा के पहले बैच का सदस्य बनाया गया, लेकिन कुछ ही महीने बाद उन्हें राज्यपाल बनाकर मध्य प्रदेश भेज दिया गया, जहां से उन्नीस सौ सत्तावन तक कार्यरत रहे। राज्यपाल पद छोड़ने के दो साल बाद 17 दिसंबर उन्नीस सौ उनसठ को उनासी बरस की अवस्था में उनका निधन हो गया। आपके लिए खबर लिखी हमारे साथी अभिषेक ने। मेरा नाम है दिव्यांशी। देखते रहिए दी lallantop. शुक्रिया।